Hello guys, this is Chetan Verma and you are watching my YouTube channel C S P Institute. So आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक और video regarding Q learning algorithm. So इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सीखेंगे Q-learning algorithm कैसे काम करती है। Q-learning algorithm का एक और नाम भी है मेरे भाई, reinforcement learning। तो किस तरीके से एजेंट आपका लर्न करता है। सो, हमारा एजेंट है वो कोई एक्शन लेता है environment में और उस एक्शन के हिसाब से उसको मिलता है रिवॉर्ड। ठीक है, उस पर्टिकुलर स्टेट में वो एक्शन लेता है और उसके हिसाब से उसको मिलता है रिवॉर्ड। ठीक है, वो एक्शन लेता है उसको रिवॉर्ड मिलता है, एक्शन लेता है रिवॉर्ड मिलता है। ठीक है, सो एजेंट को दो चीज मिलती है, एक तो स्टेट कि वो आ, कौन सी स्टेट में अभी है, और दूसरी उसको मिलता है, पता चलता है रिवॉर्ड के बारे में कि भैया कितना रिवॉर्ड उसको मिला है। ठीक है, उस पर्टिकुलर चीज से उसको कितना रिवॉर्ड मिला है, वो दो चीजों को एजेंट को एज ए इनपुट मिलता है और उस हिसाब से वो नेक्स्ट एक्शन लेता है। ठीक है, environment के अंदर। सो, हमारे एजेंट है सपोज यहाँ पर है और इसको जाना है इस जगह पर, तो इस जगह पर जाने के लिए उसको किस रूट से होकर जाना पड़ेगा। सो, इस हिसाब से Q-learning काम करता है। सो, सबसे पहले हम इनिशियलाइज करते हैं क्यू टेबल को, फिर सेलेक्ट करते हैं एक्शन टू परफॉर्म, फिर परफॉर्म करते हैं सेलेक्टेड एक्शन। हम कोई भी एक्शन सेलेक्ट करते हैं फिर परफॉर्म करते हैं उस सेलेक्टेड एक्शन के ऊपर, फिर मेजर करते हैं रिवॉर्ड कि भैया कितना रिवॉर्ड आया उसको मेजर करना है, फिर अपडेट करते हैं उसकी क्यू टेबल को। ठीक है, सो एक्शन परफॉर्म किया, सेलेक्ट किया एक्शन को, फिर मेजर किया रिवॉर्ड को और अपडेट कर दिया क्यू टेबल को, और यही प्रोसेस चलती रहेगी। ठीक है, सो इसकी एप्लीकेशंस है भैया, रोबोटिक्स में होगी, कंट्रोल सिस्टम में होगी, गेम प्लेइंग में होगी, केमिस्ट्री होगी, फाइनेंस सेक्टर में, मैन्युफैक्चरिंग में, बिजनेसेस में, ये इसकी एप्लीकेशंस है। ये देखो एल्गोरिदम है ये, लेकिन मैं बाद में बताऊँ। सबसे पहले आपको मैं Q-learning के एज ए एक एग्जांपल लेकर भी समझाऊंगा। Q learning algorithm for each state or action initialize the table entry state S and A to zero, उसको जीरो डाल दिया हमने और ऑब्जर्व किया फिर बाद में हमने the current state S एस को ऑब्जर्व किया और फिर बाद में हम ये करते चले गए do until convergence, या फिर जब तक कि हम हमें वो गोल मिल नहीं जाता तब तक हमें ये करना है। क्या करना है, सेलेक्ट करना है an action A and execute करना है, फिर बाद में इसको एग्जीक्यूट it, फिर रिसीव होगा हमें इमीडिएट रिवॉर्ड, रिवॉर्ड are, ठीक है, उस एक्शन के ऊपर। फिर हम ऑब्जर्व करेंगे न्यू स्टेट को, न्यू स्टेट एस डैश को, और फिर बाद में हम अपडेट करेंगे the table entry for Q S A as follow. किस तरीके से भैया, Q S A equal to R plus, ये हमारे पास में हो गया भैया आपका डिस्काउंट, और फिर बाद में maximum S dash and A dash, ठीक है, and then we have to take new state as an input, ठीक है, और फिर बाद में इसी तरीके से हम ये करते जाएंगे। इसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं यार, एक एग्जाम्पल लेकर समझते हैं इसको। एक सॉरी दो स्टेट, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ, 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 ओके, फिर हमारे पास में यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, और यहाँ से यहाँ, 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 ये हो गया। और एक और मैं ले लेता हूँ आपका इस जगह से स्टार इसी पे आना, ठीक है, इनकी मैं वैल्यूज डाल देता हूँ यहाँ पर। अरे नहीं यार, इरेज कर दो, इनकी वैल्यू जीरो जीरो जीरो, ठीक है। इनके रिवॉर्ड्स मैंने डाल दिए, यहाँ पर हंड्रेड है, हंड्रेड सॉरी जीरो, और यहाँ पर हंड्रेड, क्योंकि five two zero four three one, ठीक है, ये हमें लेना है। चलिए, तो <clears throat> अब हमें समझना है कि किस तरीके से काम करता है भैया। तो डिस्काउंट मैं ले लेता हूँ ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है। स्टेट मेरे पास में मैं स्टार्ट करता हूँ, ये मेरी गोल स्टेट है और ये मेरी इनिशियल स्टेट मान लेता हूँ इसको मैं इनिशियल, यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। आ, तो मैं सबसे पहले हूँ टू पे, मान लीजिए पहली स्टेट है मेरी टू। सो मैं टू से नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेज कौन सी है, थ्री है मेरे पास में, सिर्फ एक ही स्टेट है, थ्री है, तो मैं आराम से थ्री पे आ जाऊंगा। टू से मेरी इनिशियल स्टेज है और आराम से इस पे, इससे आ गया मैं थ्री पे, तो मैंने एक्शन लिया, ठीक है, टू से थ्री आ गया, मैं ये एक्शन लिया, मैंने कहा फॉरवर्ड मूव करो, ठीक है। फिर बाद में भैया <clears throat> मैंने कहा कि टू से थ्री आ गया, अब थ्री पे आकर मैंने चेक किया कि यार अब मेरे पास में मल्टीपल आ, मेरे पास में मल्टीपल स्टेट्स हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर मेरे को क्यू की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो मैं स्टेज स्टेट पे हूँ, थ्री स्टेट पे हूँ, मैं वन पे जाने के लिए क्या वैल्यू आएगी और थ्री पे, थ्री से टू पर जाने के लिए और थ्री से फोर पे जाने के लिए, इन सब की वैल्यू निकालनी है मेरे को। तो हमें पता है formula R plus discount maximum of Q S dash और ए डैश। तो थ्री से वन, ये देखिए रिवॉर्ड, इमीडिएट रिवॉर्ड बन रहा है मेरे को जीरो, डिस्काउंट है मेरे पास में जीरो पॉइंट एट का, हमें मैक्सिमम निकालना है। अब मैं सपोज मान लीजिए नेक्स्ट स्टेट स्टेट यहाँ पर मैं वन पे चला गया, तो नेक्स्ट स्टेट मेरी होगी वन और एक्शन हो गया मेरे पास फाइव। तो यहाँ से यहाँ आप देख पा रहे हो, सॉरी इस जगह से सौ मिल रहा है ना मेरे को, यहाँ इधर आते हुए जीरो, तो यहाँ से यहाँ जाने पर मेरे को मिल रहा है स्टेट, इस पर्टिकुलर स्टेट पे मेरे पास में ये तो है जीरो, और दो मेरे पास में वैल्यू आ गई। वन पे जाकर स्टेट क्यू डैश वन और मेरे पास में एक्शन है यहाँ पर, एक तो थ्री है और एक फाइव है, तो वन से थ्री पे आऊंगा तब तो मेरे को जीरो मिल रहा है, और वन से फाइव जा रहा हूँ तो मेरे को हंड्रेड मिल रहा है, और दोनों में से मैक्सिमम कौन है, हंड्रेड है, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी मेरे पास में एट्टी। इसी तरीके से टू के लिए मैं निकालूंगा, सो टू के लिए निकालूंगा तो यहाँ पर जीरो आएगा, और फोर के लिए निकालूंगा तो भी मेरे पास में क्या आएगा, एट्टी आ जाएगा। तो किसी एक को चूज करना है मेरे को, तो मैं कर लूंगा भैया वन को चूज कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं टू को भी चूज कर सकता, सॉरी फोर को भी चूज कर सकता हूँ और वन को भी चूज कर सकता हूँ, तो मैंने यहाँ पर किया वन को चूज, ठीक है। फिर वन से मेरे को इमीडिएट रिवॉर्ड हंड्रेड मिल रहा है, तो मैं यहाँ से फाइव, देखो वन से थ्री पे भी आ सकता हूँ और फाइव पे भी आ सकता हूँ, लेकिन वन इधर आऊँगा तो इसका कम आएगा और इसका ज़्यादा आएगा। तो इस तरीके से मैं इस पर काम करता हूँ। सो I hope आपको ये समझ में आया। सो, अब इसके इम्प्लीमेंटेशन की तरफ रुख करते हैं, थोड़ा सा इसका इम्प्लीमेंटेशन समझते हैं। सो, ये हमारे पास में इसका इम्प्लीमेंटेशन है, इंपोर्ट की मैंने लाइब्रेरीज, ठीक है। तो एक एक को मैं ले जाकर समझाता हूँ। सबसे पहले आपको ये वाला पार्ट, इनिशियलाइज वाला पार्ट समझाता हूँ, ये यहाँ तक का। Gamma equal to zero point eight, alpha equal to zero point one, epsilon equal to zero point one. So gamma क्या हो गया मेरा, गामा यहाँ पर डिस्काउंट हो गया, एक मेरा रिवॉर्ड है। सो, इस तरीके से मेरे पास में है, तो देखते हैं क्या है। सो, सबसे पहले रिवॉर्ड मैट्रिक्स है मेरे पास में, represents the immediate reward the agent receive from transmitting between states. तो सबसे पहले तो मैंने ये रिवॉर्ड्स को इनिशिएट किया, ये कि कितने इमीडिएट रिवॉर्ड्स मिलेंगे, इमीडिएट रिवॉर्ड्स मिलेंगे मेरे पास। कई जगह पर माइनस वन है, minus one, minus one, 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 zero, one, इस तरीके से मैंने एक अरे बना रखी है। सो, ये अरे क्या काम कर रही है मैं बेसिकली आपको बता देता हूँ। One two three four, one two three four, तो अगर जीरो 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 हंड्रेड, अगर one minus one zero hundred, कुछ इस तरीके से। माइनस वन है तो कोई डायरेक्ट रूट नहीं है, अगर वन है तो इतना रिवॉर्ड मिल रहा है, अगर जीरो है तो कोई रिवॉर्ड नहीं मिल रहा, हंड्रेड है तो इतना रिवॉर्ड मिल रहा है। वन से वन पे जाने का क्या रिवॉर्ड है, वन से टू पे जाने का रिवॉर्ड, वन से थ्री पे, फोर पे, इस तरीके से रिवॉर्ड को मैट्रिक्स के थ्रू मैंने यहाँ पर इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है, अरे बनाकर इनिशियलाइज कर दिया। फिर डिफाइन कर दिया क्यू टेबल को मैंने, ठीक है। सो अगले में मैंने क्या किया, क्यू टेबल को represent the learned values for each step, each state action pair initialized with zeros and it will updated during the training process.
सो represent कर रहा है learned value for each state action. State action pair के ऊपर वो इनिशियलाइज्ड वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा है, इनिशियलाइज्ड विद जीरो, हमने जीरो को से इनिशियलाइज किया है और फिर बाद में हम उसको अपडेट करते जाएंगे। जैसे देखो यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे थे और उसकी वैल्यू को अपडेट कर रहे थे, वही बात है, ठीक है। तो इनिशियली क्यू टेबल को मैंने सबको जीरो डाल दिया यहाँ पर, ये आर जैसे ली, यही टेबल बनाई और इसको सबको जीरो जीरो कर दिया मैंने, ठीक है। फिर मैंने हाइपर पैरामीटर सेलेक्ट की। हाइपर पैरामीटर गामा क्या हो गया, discount factor, determining the importance of future reward. Future reward जो आने वाले रिवॉर्ड्स हैं, देखिए यहां पर यहां पर देखिए ये वाले जो मैक्सिमम रिवॉर्ड जो हम निकाल रहे थे, ये कहते हैं ये तो है हमारा इमीडिएट रिवॉर्ड, और इस अगली स्टेट से पे अगर मैं ये एक्शन लूंगा तो मेरे को क्या रिवॉर्ड मिलेगा, उसे कहते हैं फ्यूचर रिवॉर्ड। तो उसकी सिग्निफिकेंस वैल्यू क्या है वो मैंने फिक्स की गामा के साथ में। अल्फा हो गई लर्निंग रेट, हमें पता ही है, controlling how much the agent updates its Q value in each iteration, वो हमें पता ही है। अल्फा जो होता है वो लर्निंग रेट होता ही है। इपल्सन वो हो गया exploration and exploitation trade off parameter. The agent explores with a probability of epulsion and exploits with a probability of one point one minus epulsion, that is zero point in this case, इस केस में zero point one है। एक्सप्लोरेशन और एक्सप्लॉयटेशन ट्रेड ऑफ पैरामीटर है ये बेसिकली। ये क्या कहता है कि एजेंट एक्सप्लोर करता है प्रोबेबिलिटी ऑफ इपल्शन के साथ में और एक्सप्लॉइट करता है with a probability of one minus exploitation के साथ में। तो इसकी एजेंट की एक्सप्लोर प्रोबेबिलिटी हो गई इपल्सन हो गई और एक्सप्लॉइट प्रोबेबिलिटी हो गई वन माइनस इपल्सन, मतलब कि एक्सप्लॉइट तो हो गया जीरो पॉइंट नाइन और इपल्सन हो गया जीरो पॉइंट वन, कुछ इस हिसाब से। फिर ट्रेनिंग लूप क्या कहता है, अगला है मेरे पास में training loop, iterate through episodes, that is thousand episodes in this case. यहां पर मैंने देखिए थाउजेंड ले रखा है, रेंज ऑफ थाउजेंड्स। सो मतलब कितने नंबर ऑफ इपॉक्स, कितने नंबर ऑफ इपॉक्स लगेंगे उसको ट्रेन करने में। सो, यहाँ पर स्टेट, एक एक चीज मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले हम कर रहे हैं randomly select an initial state, कोई भी इनिशियल स्टेट को मैंने रैंडमली सेलेक्ट कर लिया। फिर चूज किया action based on the Q value with an epulsion greatly strategy, एक एक्शन को मैंने चूज किया, ठीक है, जैसे मैंने बताया आपको कैसे करते हैं। फिर अपडेट किया Q value using Q learning updated rule, वो क्या है हमारा Q state E state and action, उसके अंदर डाला अल्फा और रिवॉर्ड, अल्फा की वैल्यू जो कि लर्निंग रेट है, reward plus gamma plus maximum of maximum of Q next state next state और क्यू स्टेट एक्शन, उन दोनों के बिटवीन मैक्सिमम कौन सा है, ठीक है। Continues until the agent reaches to its goal state. तो देखते हैं ये क्या कर रहा है। uh, यूनिफॉर्म अगर ये अच्छा ये चल रहा है state equal to five, five states मैंने आ, मतलब लिए हैं और उसमें से इपल्शन तक हम जा रहे हैं जब तक ये लेस देन इपल्शन है और ये एक्शन ले रहा है और इसको अपडेट कर रहा है हर बार, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या कर रहा है, टेस्टिंग लूप चल रहा है। Start from a specific initial state, एक स्पेसिफिक इनिशियल स्टेट से वो स्टार्ट हो रहा है। State two in this case, मैंने स्टेट टू इस स्टेट में बनाया है। Choose choose action based on the highest Q value, जो कि Q वैल्यू यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। Continue until the agent reaches the goal state and record the sequence of states taken, ठीक है। और फिर बाद में उसको मैंने प्रिंट करवा दिया। ये देखिए मैंने स्टेट टू को लिया है और उसको फिर बाद में जो मेरी Uh, मेरी Q values थी उसके अंदर आर्ग्यूमेंट्स के अंदर ले लेकर उसके आर्ग्यूमेंट्स को लेकर उसके हिसाब से एक्शंस को डिटरमाइन किया, एक्शन के हिसाब से स्टेट को डिटरमाइन किया और उस स्टेट को स्टेप्स को अपेंड करता गया, स्टेट को स्टेप्स के साथ में अपेंड करता गया और लास्ट में ये जो स्टेट नाम की स्टेप्स नाम की जो अरे है उसको मैंने प्रिंट करवा दिया। तो देखिए ये कैसे है, इसमें आंसर आया देखिए टू फोर फाइव, ऑप्टिमल पाथ है मेरा टू फोर फाइव। क्या भैया कुछ गड़बड़ी होगी क्या? हाँ, टू जीरो फोर फाइव ये एक ऑप्टिमल पाथ है। टू जीरो फोर फाइव फिर से ऑप्टिमल पाथ यही आया। टू जीरो वन फाइव ये एक ऑप्टिमल पाथ आया। इसमें आप इसकी वैल्यू चेंज करो आप, क्योंकि मतलब इनिशियली जो वैल्यू आपने रिवॉर्ड की यहाँ पर डाली है ना, अगर ये रिवॉर्ड मैट्रिक्स को अगर आप चेंज करोगे तो ये भी वैल्यू चेंज होगी, ऑप्टिमल पाथ भी चेंज हो जाएगा हमारा गोल स्टेट तक जाने के लिए। अगर आप अल्फा की वैल्यू भी, गामा की वैल्यू भी चेंज करोगे तो भी इसमें चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि मैंने नाइन डाल देता हूँ मैं, अब देखता हूँ मैं तो ऑप्टिमल पाथ आ गया मेरे पास टू वन फाइव इस तरीके से, ठीक है। सो मैं इसको फिर से एट कर देता हूँ और ये मेरा कोड हो गया, ठीक है। सो I hope आपको ये समझ में आया हो, इसमें कोई भी डाउट हो सो प्लीज़ वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिए, आपको ये समझ में आ जाएगा। So this is my entire code, आप देख सकते हो, ठीक है। सो I hope आपको ये समझ में आया। Thank you and happy learning, bye.